नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज हम आपको haldi के भाव में तेजी का अनुमान से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। haldi के भाव में तेजी का अनुमान पिछले महीने haldi के भाव ने नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंचाया, लेकिन बाद में यह कुछ नरम पड़ गया। आने वाले महीनों में इस सोने के रंग वाले मसाले की मांग मजबूत है और इसके भाव में तेजी की संभावना है। मुख्य मंडियों में उत्पादन कम हो रहा है, जिसके कारण आवक क्रय किया जा रहा है, जबकि घरेलू और निर्यात मांग मजबूत है। वर्तमान में haldi का भाव स्पॉट मार्केट में सत्रह हजार से अठारह हजार रुपये प्रति क्विंटल के आसपास है, जो जनवरी फरवरी में प्रचलित मूल्य बारह हजार रुपये प्रति क्विंटल से तीस से पैंतीस प्रतिशत अधिक है। किसान संभवतः भावों में और उच्चतम बढ़ोतरी की उम्मीद से haldi के स्टॉक को रोकने का प्रयास कर रहे हैं, जिससे मंडियों में आपूर्ति का दबाव नहीं हो रहा है। 2023 से 24 सीजन के दौरान haldi के उत्पादन में कमी आई है। इसके बावजूद मांग कम होने के कारण भी haldi के भाव में तेजी की संभावना है। मांग पूरी हो चुकी है, लेकिन मार्च से अप्रैल तक की मांग तेज हो सकती है। एक व्यापारी के अनुसार मई से जून के महीनों में haldi के भाव काफी स्थिर रह सकते हैं और इसमें पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल की तेजी मंदी आ सकती है। इस साल बिजाई में कमी है, जिसका माल की भरपूर आवक मंडियों में नहीं हो रहा है। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और NewsMarkets24 देखते रहे।